हेलो अबर्रिवन, आज मैं आपके सामने नारिल के बुरादे की रेसिपि लेकर आई हूँ इसके लिए सबसे पहले नारिल का बुरादे है लेलिया है जो इसका बाहर का ब्राउन हिस्सा है वो हमें सारा कट करना है जो ब्राउन हिसा है उसे हमें सारा कट कर लेना है वैसे तो मार्केट में भी नायल का बुरादा मिल जाता है लेकिन अगर आप घर पर बनाएं नायल का बुरादा तो बहुत ही फ्रेश मिलता है बहुत ही फ्रेश बनता है इसलिए जो बाम मार्केट में नायर का बुरादा है वह ज़्यादा मेंगा भी होता है अगर आप घर पर बनाए तो इतना ज़्यादा मेंगा नहीं पड़ेगा और इसके आप एक मेने तक स्टोर करके रख सकते हैं इसकी कोई भी अगर रेसिपी मि बना सकते हैं इसलिए मैं तो यही कहूंगी कि आप गर पर ही नायर का बुरादा बना कर स्टोर करके रख सकते हैं और यह देखे बाहर का ब्राउन हिस्सा है जो सारा ही मैंने हटा दिया है और इसको अच्छी तरह से ब्राउन हिस्से को सारा सुषाप कर लेंगे हमें सरफ तो मिक्स्चर जार में ग्रैंड करें तो बहुत ही इजी तरीके से ग्रैंड हो जाए चादा चोटे टुकडे भी नहीं करने हैं सिरफ हमें मोटे मोटे टुकडे ही रखने हैं टुकडे करने से यह बहुत ही तरीके से दो मिनट में ही मिक्स्चर जार में ग्रैंड हो नारिल काहने सार है अरा अब एक हम मिक्शर जार लेझे। लगए लगाता नहीं चलाना है मेक्सिको रूकर के ही चलाना है सिर्फ दो मिनट तक ही और यह देखिए बिलकुल एकदम से वाइट और फ्रेश नायल का बुराता बनकर रैडी हो गया है और वह पी पांच मिनट में बस हमें इतना ही ग्रैन करना है अगर आप चादा इसको पीसेंगे तो इसमें से ओईल बाहर निकल के आ जाएगा और यह पांच मिनट में ही नायल का बुराता बनकर रैडी हो गया है और इसे आप हम अब हम इसे प्लास्टिक कंटेनर में डाल कर स्टोर कर लेंगे और कोई भी रेसिपी बनानी हो मिठाई बनानी हो तो आप इसमें यूज कर सकते हैं यह देखिए मैं इसे प्लास्टिक कंटेनर म सब्स्राइब करना ना भूलें